वाहिगुर्जी का अखाल, वाहिगुर्जी की फते, शिरी हरमंदर साहिब ये नाम सुनदे ही, हर एक शर्दावान व्यक्ती दे मानवेच शर्दा दी लो जग जनदी है, सरोवर दे जल विच्चों चा लक दी हुई हरमंदर साहिब दी काया, पाणिया ते बाणियता समेल द गुरु रामदास जी दे दर्दी बढ़ियाई ये समय पूरा संसार करदा है जो भी एक वार शर्दा दे नाल दर्बार साहब दे दर्शन कर लेंदा है उस दे मान विच्चों दर्बार साहब दा मनमोक द्रिश कदे भी नहीं निकलदा अत दिल वे चो सतकार पैदा हुंदा ह सतकार शावद भी बहुत उच्चा है कोई भी किसे तो जबरदस्ती सतकार नहीं करवा सकदा सतकार ता हमेशा देल तो ही कीता जानदा है इसे सतकार पावनु दर्शन दी आज दी एक अटना किसे चमतकार तो गट नहीं है एक अटना गुरु रामदास जी दे प्रती प्रे आक्टरी दियां मशीना वेच खराब भी आ गई सी ते मशीना जर्मन मेड होन कारण उनना नू ठीकर वाण ले जर्मन तो ही इंजिनियर मगवोना प्या सी दाना सिंग जी ने दस्या कि ओस इंजिनियर नू मशीना ठीकर नी तेन तो चार दिन लगे दाना सिंग नू ये कुछ दिन इंडिया विच होर रुकेगा कि ये थे नेडे कोई देखन योग जगा है जदो कोई भी किसे गुर सिखन इस तरह पुचदा है ता सब तो पहला नाम जुबान उते गुर रामदास जीदे दरदा ही ओंदा है दाना सिंग जी ने किहा कि सर इथे दरबार साहब देखन योग जगा है तो उसी जरूर ही गोल्डन टेंपल दा नाम पहला सुने होवेगा अगो इंजीनर ने किहा कि मैं बहुत वार गोल्डन टेंपल दा नाम सुने है मान विच इच्छा भी सी के एक वार इसनों जरूर देखांगा उस तो बाद इंजीनर ने अपना समान पैक किता अथ एक जीप रही ओ दरबार साहे पहुंच गए जदो दरबार साहे पहुंचे ता सब तो पहला उनन जोड़े उतारन ली किहा गया इंजीनर ने पुछया कि इस तरह क्यों करना है ता दाना सिंग जी ने किहा कि साड़े ता रमदी मर्यादा है इसनों फॉलो कर पहले जोड़े उतार दे जदो उसनों सेरं पहले किया ता उसने फिर सवाल किता कि सिर क्यों टकना है ना दाना शिंग जी ने उनना नुख के लंगन लगा ता सेवाधारा ने उसनु रोग लया है पैर तो उनवास। केहा ता दाना सिंग जी ने फिर तो समझाया के अंदर जान तो पहला पैर साफ सुथरे होने चाहिए देहन एवी एक मर्यादा है जो सतकार वजों निभाई जान दी है जो जो उसनों कहन दे गई ओ मन दा गया क्योंकि ओ पहली बार हर मंदर सहाव दे दर्शना ले आया सी के इसे इनिए सफाई के में है ता दाना सिंग जी ने कहा के सवेरे बड़े इ इसे गौर्ट दे सेवक आंदे हन अते इसनु साफ कर दे हन ये इस गलते ही इंजिनियर ने ने हेहित हाँख सेवक अंदे हन ता दना सिंगजी ने कहा हां ये सच र hij Tr लो पाद उनना नुना आप ही बोलन लगा माई गौड माई जीसस दाना सिंग जी नू लगया के शायद उसनू अपने जीसस दे दर्शन होई होणगे अते उसने विस्माद विच आके ही ए शब्द कहे होणगे उस तो बाद ओ दोनू अंदर गई मत्था टेक्या अते रागी सिंगां दे पिछे बै ता करके मैंनू दो कंटे दा पता नहीं लगा के कदों समा निकल गया पर एस जर्मन इंजिनियर नू तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा होएगा वो ता एही सोच रहा होएगा कि उसनू मजबूरी विच उस दे नाल ही उते बैठना पैगया उस तो बाद बाहर आके दाना सिं जी ने हस्दे होए जवाव देता कि हां मैं गुर्से का आते गुरुबानी गुर्मुखी चंगी तरह समझ नहां अग्गों इंजिनियर ने बड़े हरान हुए किहा कि उथे गुर्मुखी विच नहीं जर्मन पाशा विच गाया जा रहा सी इसे लिए तो मैं भी उथे दो कांटे तो बद समाबतीत किता हाथे अनन्द माने हाथे मैंनू सब कुछ समझ आ रहा सी इसे करके मैं दो कांटे उथे बैठा रहा हाथे कीर्टन सुन दा रहा पर दाना सिंग जी एक बार फिर तो हैरान हो गई उनना ने कहा कि नहीं नहीं इंजीनियर साहब एथे ता रोज गुरमखी बेच कुर्बानी पड़ी जान दी है तो गुरमखी बेच ही किर्टन कीता जानदा है तोसी एधन क्यों कह रहे हो या फ coffin कोई मजाग कर रहे हो पर उस जर्मन इंजिनियर ने पूरा सीर सुन दे हुए किहा कि दाना सिंग जी मैंनों उत्हे बैठे हुए एक एक शब्द समझ आ रहा सी हाते मैं इसे करके दो कंटे किर्टन दा पूरी तरा अनांद मानया क्योंके मैं उसनू समझ पा रहा सी ए सुण के दाना सिंग जी सोचा बेच पै गई अधे सोचन लगे के ए किस तरह हो सकदाए पर कुछ सोचन तो बाद उन्हानों असल गल समझ आ गई के ए गुरु रामदास जी दी ही कोई किरपा है गुरुदी रमज समझन तो बाद दाना सिंग जी ने इंजिनियर नल बहस नहीं की थी अते लंगर चकन ली अग्गे चले गई लंगर चकन तो बाद इंजिनर ने पुछया कि एस फूर दे पैसे किते पे करने हन ता दाना सिंग जी ने कहा कि एस सब फ्री है फ्री दा नाम सुन के इंजिनियर फे बार फिर तो बहुत हारान होया आटे कहा के की इन्ने सारे लोक सारे फ्री विच खाणा खान धे हन तडाना सिंग जी ने कहा हाँ जी एते हर रोज लखन दी गेंटी वे शर दालू फ्री विच खाना खान धे हन अते ए मर्यादा वर्यां तो चली आ रही है अते अगे वी इद्धा ही चल दी रहेगी होनो उस इंजिनियर दी हैरानी दी कोई हाद नहीं रही सी वो होर जनन वास्ते उत्सक हो रहा सी एस करके समापती तक ओ दर्बार साहिब ही रहा समापती तो बाद जदों गुरु गरंत साहिब जी नो पालकी साहिब विच अकाल तक तबल लेके जान लगी ता उसने दाना सिंग जी नो फिर पुछया के एक ही हो रहा है ता दाना सिंग जी ने किहा के गौड अपने विश्राम अस्थान ते जा रहे हैं ये सुन के उस इंजिनियर ने भी जा के पालकी साहिब नो मुड़ा लगा लिया हाते अकाल तक साहिब तक नाल ही गया उस तो बाद उस इंजिनियर ने दाना सिंग जी नो पुछया के दाना सिंग जी आपना रात किते बतीत करनी है हाते सोना कित्ते है, क्यूंकि उसने सवेरे गौध दे सेवादारानों देखना है, जो रोज शफाई करनाों देहन ता दाना सिंग जी ने कहा के आपा अज इते परकर्मा विच ही सौंवाघ के, ता के सवेरे अमर्त वेले उस सेवादारानां दे दर्शन कर सके जदो अमरते वेले सेवादार बाल्टियां लेके आए ता दाना सिंग जी ने उस इंजिनिर नो उठाया इंजिनिर उसे वेले उठाके अपनी कमीज नाल ही पर करमा दी सफाई करन लग गया उस तो बाद इशनान करके त्यार होके अकाल तक्त दे बाहर खड़े हो गई गुर्बानी दी ऐसी चेटक लगी के ओ शामनों कीड़तन सोईला तक उते ही बैठा रहा दो दिन उते रुकन तो बाद उसने दाना सिंग जी नो किहा के मैंनों एक कार लेके दियो क्योंके मैं इसनों जर्मनी लेके जाना है उसने कार लाई अते उत्तों चले गई कुछ सम बाद जदों फिर तों को पूर्थला विखी फैक्टरी वेच उसनों किसे काम बुलाया गया ता उस इंजिनियर ने काम खतम करनतों बाद दाना सिंग जी बारे पुछया जदों उसनों पता लगा के दाना सिंग जी नोकरी चाड़ गई हन ता उस इंजिनियर ने फोन करके स्पेशल दाना सिंग जी नूँ उत्थे बलवाया जदो दाना सिंग जी उत्थे गए तैक निले बाने वेच सिंग खड़ा सी जो कद काथी तो बड़ा ही उच्चा लम्मा अते सोना सनक्खा सी दाना सिंग जी ने उसनू नहीं पहचानेया फिर उस निले बाने वाले सिंग एही दस्या कि मैं ओही जर्मन इंजिनियर हां जिसनों तूं दर्बार साहब दे दर्शन करवाई सन्व उस सिंग ने दस्दे हुए कि हा कि उस्ते गुरु रामदास जी दी इन्ने किरपा हुई क्यों जर्मन जाके सिंग सच गया सी अते अपने पूरे परवार नों भी अमर् कि विडियो जेकर चंगी लगी होए तथ तुसे भी कमेंट वेच वाही गुरुजी जरूर लिखना वाही गुरुदी की व्यूस्जी दृब